दोस्तों क्या होता जब लड़ते दुनिया के दो सबसे खतरनाक और विशालकाय समुद्री दानव blue Whale और mosasaurus, आखिर इस लड़ाई में किसकी होती जीत, आइए जानते हैं। दोस्तों वैसे तो असल में लड़ाई होना नामुमकिन है क्योंकि मोसासौर आज से कई करोड़ों साल पहले विलुप्त हो चुके हैं, इसलिए ऐसा होना असंभव है। लेकिन आज हम आपको वैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग के हिसाब से इन दोनों जीवों की लड़ाई के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों आज के समय का सबसे बड़ा जीव blue Whale है जिसकी लंबाई 100 फुट के आसपास है। वहीं अगर बात करें mosasaurus की तो इसकी लंबाई 55 फुट होती थी और मोसासौर के मुंह में कई नुकीले तेजदार दांत होते थे जिससे किसी का भी खात्मा कर सकता था। blue Whale अपनी लंबाई और वजन की वजह से पानी में तेज मूव नहीं कर सकती, लेकिन मोसासौर तो एक बेहद ही फुर्तीला जीव था। अगर इन दोनों के बीच लड़ाई होती है तो mosasaurus अपनी इसी फुर्ती के साथ blue Whale के पेट पर हमला कर देगा और blue Whale इतनी भारी होने की वजह से अपना बचाव नहीं कर पाएगी। अंत में इस लड़ाई को मोसासौर जीत लेगा। वैसे आप लोगों को क्या लगता है हमें जरूर बताएं।